खबर है, 5 माह बाद नियमित मिलेगा पारा शिक्षकों को मानदेय। दोस्तों, राज्य के पारा शिक्षकों का मानदेय लगभग 5 माह बाद नियमित हो जाएगा। झारखंड शिक्षा परियोजना ने पारा शिक्षकों के अगस्त माह के मानदेय भुगतान की प्रक्रिया पूरी कर ली है। आपको बता दें कि पारा शिक्षकों के जून जुलाई के मानदेय का भुगतान इस माह किया गया था। अब लगभग 60,000 पारा शिक्षकों के मानदेय के लिए लगभग 78 करोड़ निर्गत किए गए हैं। इसमें 263 वैसे पारा शिक्षक भी शामिल हैं जिन्हें पिछले एक वर्ष से मानदेय नहीं मिल रहा था। इन पारा शिक्षकों के मानदेय पर रोक लगा दिया गया था। शिक्षक प्रशिक्षण परीक्षा सफल होने के बाद भी तकनीकी कारणों से पारा शिक्षक प्रशिक्षण का प्रमाण पत्र जमा नहीं कर सके थे। शिक्षकों द्वारा प्रमाण पत्र जमा करने के बाद इनके मानदेय भुगतान की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। खबर है, मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने दुमका प्रखंड के हरिपुर पंचायत में वस्त्र सिलाई केंद्र का अवलोकन के साथ लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण किया। मुख्यमंत्री ने कहा, सरकार समाज के सभी वर्गों की खुशहाली के लिए, जी हाँ, खुशहाली के प्रति कटिबद्ध है। खबर आ रही है, झारखंड के सरकारी स्कूल के शिक्षकों को दिया जाएगा ऑनलाइन ट्रेनिंग। दोस्तों, झारखंड के सरकारी स्कूल के शिक्षकों को ट्रेनिंग देने के लिए 8000 शिक्षकों को मास्टर ट्रेनर बनाए जाएंगे। इसके लिए CRC स्तर पर 3-3 और जिला स्तर पर 4 शिक्षक चयनित होंगे। आपको बता दें कि जिला स्तर पर गणित, विज्ञान, अंग्रेजी और सामाजिक विज्ञान विषय के एक एक शिक्षक को नोडल शिक्षक के रूप में चयनित किया जाएगा। इनमें उन्हीं शिक्षकों को चयन किया जाएगा जो डिजिटल फ्रेंडली होंगे, जिन्हें कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल डिवाइस और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्निक की जानकारी हो। आपको बता दें कि सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षकों से जिला और संकुल बार शिक्षकों की सूची मांगी गई है। इसके लिए सभी जिलों को लिंक भी दिए गए हैं जिसमें शिक्षकों की ऑनलाइन सूची अपलोड करनी है। खबर है, झारखंड सरकार ने कोरोना टेस्ट को लेकर दी बड़ी खुशखबरी। दोस्तों, राज्य सरकार ने प्राइवेट अस्पतालों में कोविड जांच का दर 2400 से घटाकर 1500 रुपये कर दिया है। साथ ही राज्य में कोरोना जांच की दर को भी और तेज कर दिया गया है। इसके लिए सरकार ने एक आदेश भी जारी किया है। यह आदेश में कहा गया है कि निजी क्षेत्र के प्रयोगशालाओं में आदेश के द्वारा कोरोना वायरस के संक्रमण की जांच हेतु ली जाने वाली शुल्क की अधिकतम धनराशि 2400 निर्धारित की गई है। आदेश में आगे कहा गया है कि वर्तमान में RT-PCR test kit तथा VTM kit इत्यादि के मूल्य में गिरावट आने के कारण निर्देशानुसार तत्कालिक प्रभाव से निजी क्षेत्र के प्रयोगशालाओं में कोरोना वायरस के संक्रमण की RT-PCR जांच हेतु लिए जाने वाले शुल्क की अधिकतम धनराशि 1500 रुपये निर्धारित की जाती है।
निजी प्रयोगशाला द्वारा उक्त जांच हेतु 1500 रुपये से अधिक धनराशि लिए जाना एवं अन्य उल्लेखित प्रावधानों का पालन न करना झारखंड राज्य एपिडेमिक डिजीज रेगुलेशन 2020 के संगत प्रावधानों का उल्लंघन माना जाएगा तथा संबंधित प्रयोगशाला के विरुद्ध उक्त के आलोक में नियम अनुसार कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। आपको बता दें कि अब मात्र 1500 रुपये में ही प्राइवेट लैब में भी कोविड-19 का टेस्ट किया जाएगा। खबर है झारखंड में कोरोना मरीजों के लिए नई डिस्चार्ज पॉलिसी लागू। दोस्तों, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की गाइडलाइंस का पालन करते हुए झारखंड में भी कोरोना मरीजों के लिए नई डिस्चार्ज पॉलिसी लागू कर दी गई है। आपको बता दें कि कोविड केयर सेंटर में भर्ती मरीजों के लिए यह पॉलिसी लागू की गई है। इस पॉलिसी के अनुसार कोविड केयर सेंटर में रह रहे बिना लक्षणों वाले मरीज यानी एसिम्टोमेटिक मरीज को 10 दिन में डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। इसके बाद कोविड केयर सेंटर से डिस्चार्ज मरीज को 7 दिन तक होम क्वारंटाइन में रहना होगा। इस दौरान बुखार या किसी और तरह का लक्षण दिखाई दे तो कोविड केयर सेंटर से संपर्क करना होगा। खबर है मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा, झारखंड के सभी बुजुर्गों विधवाओं को मिलेगी पेंशन। दोस्तों, मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा है कि राज्य में 60 साल से अधिक उम्र के सभी वृद्धों को पेंशन दिया जाएगा। सीएम ने कहा कि अब राज्य में 15 लाख अतिरिक्त राशन कार्ड बनाने का फैसला किया है। उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने राशन कार्ड और वृद्धा एवं विधवा पेंशन के लिए आवेदन दिया है उन्हें तो राशन कार्ड और पेंशन मिलेगा ही, जो आवेदन नहीं किए हैं वे भी आवेदन कर दें ताकि सभी को राशन कार्ड मिल जाए और पेंशन मिलने लगे। शीघ्र ही राज्य में मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना की शुरुआत की जाएगी। खबर है केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने कक्षा 9 से 10वीं की कक्षाओं के लिए शैक्षणिक कैलेंडर किया जारी। दोस्तों, केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने मंगलवार को माध्यमिक स्तर यानी कक्षा 9 से 10 की कक्षाओं के लिए अब 8 सप्ताह का वैकल्पिक शैक्षणिक कैलेंडर जारी किया है। प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्तर के लिए 12 सप्ताह का वैकल्पिक शैक्षणिक कैलेंडर और माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर के लिए 4 सप्ताह का AAC पहले ही जारी किए जा चुके हैं। अब यह अगले 8 सप्ताहों के लिए माध्यमिक स्तर के विद्यार्थियों के लिए अकादमिक कैलेंडर का दूसरा भाग है। आपको बता दें कि कोविड-19 के कारण घर पर रहने के दौरान छात्रों को सार्थक रूप से शैक्षिक गतिविधियों से जोड़े रखने के लिए शैक्षणिक कैलेंडर बनाया गया है। प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्तर पर छात्रों, अभिभावकों और शिक्षकों के लिए वैकल्पिक शैक्षणिक कैलेंडर NCERT द्वारा MHRD के मार्गदर्शन में विकसित किए गए हैं। खबर है कोरोना के बीच दर्शकों के बिना झारखंड प्रीमियम लीग शुरू, 6 टीमें ले रही हैं हिस्सा।
दोस्तों, वैश्विक महामारी कोरोना के कारण भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी BCCI अभी तक घरेलू सत्र को शुरू करने की तारीखें घोषित नहीं कर पाया है। लेकिन झारखंड राज्य क्रिकेट संघ ने मंगलवार को अपनी T20 league Jharkhand premium league को एक सादे समारोह के साथ शुरू कर दिया। रांची में JSCA के इंटरनेशनल स्टेडियम में दर्शकों के बिना सादे समारोह के साथ इस लीग की शुरुआत हो गई है। टूर्नामेंट में हिस्सा ले रही सभी 6 टीमें पिच के आसपास के हिस्से में कतारबद्ध खड़ी थीं। कोरोना के कारण सामाजिक दूरी के नियम का समारोह में पूरी तरह से पालन किया गया। सभी ने चेहरे पर मास्क लगा रखे थे। स्टेडियम में दर्शक मौजूद नहीं थे। खबर है, सुशांत केस में सामने आई बड़ी जानकारी, मौत से एक दिन पहले दोपहर बाद नहीं दिया किसी कॉल और मैसेज का जवाब। दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत के निधन को 3 महीने पूरे हो गए हैं, लेकिन अभी तक उनकी मौत का कारण नहीं पता चल पाया है। इस केस में रोज नए खुलासे हो रहे हैं। अब हाल ही में इस केस से जुड़ी एक बड़ी जानकारी सामने आ रही है। आपको बता दें कि टाइम्स now की रिपोर्ट के अनुसार CBI के सूत्रों ने बताया है कि सुशांत 13 जून दोपहर 2:22 के बाद से न तो फ़ोन का इस्तेमाल कर रहे थे और न ही किसी मैसेज या कॉल का जवाब दे रहे थे। आपको बता दें कि सुशांत की मौत के मामले की जांच के दौरान ड्रग्स का एंगल सामने आने के बाद नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने पिछले दिनों रिया चक्रवर्ती को गिरफ्तार किया था। इस मामले में हाल ही में यह जानकारी सामने आई है कि रिया चक्रवर्ती ने कुछ बॉलीवुड सेलेब्स के नाम भी लिए हैं। NCB अधिकारी ने बताया कि रिया ने एक्ट्रेस सारा अली खान, रकुल प्रीत सिंह और डिजाइनर सिमोन खम्बाटा के नाम लिए हैं। खबर है, NPS subscribers को मिली एक नई सुविधा, घर बैठे बदले नॉमिनी। जी हाँ दोस्तों, नेशनल पेंशन स्कीम यानी NPS subscribers के फायदे के लिए पेंशन फंड रेगुलेटर PFRD ने नामांकन में बदलाव के लिए ई-साइन आधारित ऑनलाइन सुविधा की शुरुआत की है। NPS के तहत किए गए नामांकन को किसी भी समय सब्सक्राइबर द्वारा संशोधित किया जा सकता है। आपको बता दें कि NPS एक पेंशन सहनिवेश योजना है जिसे भारत सरकार द्वारा भारत के नागरिकों को वृद्धावस्था सुरक्षा प्रदान करने के लिए शुरू किया गया है। यह योजना सुरक्षित और विनियमित बाजार आधारित रिटर्न के जरिए प्रभावशाली रूप से आपकी सेवानिवृत्ति की योजना बनाने हेतु एक आकर्षक दीर्घकालिक बचत मार्ग से प्रारंभ होती है। खबर है, पीएम किसान सम्मान निधि स्कीम घोटाला, मोदी सरकार ने कहा किसानों की पहचान करना राज्यों का काम। दोस्तों, तमिलनाडु में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के dream project PM Kisan Samman Nidhi scheme में हुए घोटाले के बाद केंद्र ने साफ किया है कि किसानों की पहचान करना राज्य सरकारों का काम है। उधर घोटाला करने वालों पर सख्ती शुरू हो गई है ताकि फिर किसी राज्य में ऐसा ना हो। तमिलनाडु की क्राइम ब्रांच CID ने इस घोटाले को लेकर 10 मामले दर्ज किए हैं और इस मामले में 16 आरोपियों को हिरासत में लिया गया है। जिला और ब्लॉक स्तरीय पीएम किसान लॉगिन ID को निष्क्रिय कर दिया गया है। इस मामले में अब तक 47 करोड़ रुपए की रकम वसूल कर ली गई है।
बताया गया है कि कुछ कर्मचारियों ने मिलकर इस निधि से 110 करोड़ रुपए गलत तरीके से ऑनलाइन निकाल लिए थे। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने बताया, जी हां, उन्होंने कहा कि तमिलनाडु के कुछ जिलों में यूजर नेम की जानकारियों को चुराकर कुछ अपात्र लोगों का पीएम किसान पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन किया गया। बिल्लीपुरम, कुलाकुरुची एवं कुलाडोर जिले में इस अवैध काम में शामिल होने वाले 19 संविदा कर्मचारियों की सेवाएं समाप्त कर दी गई। खबर है, विशिष्ट मार्गों पर 21 सितंबर से चलेंगी 40 क्लोन ट्रेन, 19 सितंबर से शुरू होगा आरक्षण। दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है, रेल मंत्रालय ने विशिष्ट मार्गों पर यात्रियों की भारी मांग को देखते हुए 21 सितंबर से 20 जोड़ी, जी हां, क्लोन स्पेशल रेलगाड़ियों को चलाने का फैसला किया है। इन रेलगाड़ियों के लिए 19 सितंबर से आरक्षण शुरू होगा। रेल मंत्रालय ने मंगलवार को एक बयान जारी कर कहा कि ये क्लोन स्पेशल सेवाएं श्रमिक स्पेशल और पहले से चल रही 310 स्पेशल ट्रेनों के अलावा होंगी। किसी ट्रेन के नाम पर चलने वाली दूसरी ट्रेन को क्लोन ट्रेन कहते हैं। यह मूल ट्रेन के रवाना होने की कुछ देर बाद रवाना की जाएगी। ये क्लोन ट्रेनें अधिसूचित समय पर चलेंगी और पूरी तरह से आरक्षित ट्रेनें होंगी। ठहराव परिचालन हॉल्ट तक सीमित रहेगा। क्लोन ट्रेन के ठहराव कम होंगे। ऐसे में लंबी दूरी के यात्रियों को इन रेलगाड़ियों में वरीयता दी जाएगी।